Good morning everyone. तो गाइज शुरू करते हैं। राइट, ये ये कैमरा का ये काम खराब है यार। यस, अच्छा अर्जेंट है क्या? बिल्कुल जाओ। यस, तो साहब हम लोग है ना इकोनॉमिक्स वाले मुद्दे की चर्चा कर रहे थे और हम लोगों ने अभी तक जो बेसिक अप्रोच लिया है इकोनॉमिक्स को लेकर, वो अप्रोच ये है कि हम लोग को इकोनॉमिक्स आखिरकार पढ़ाया क्यों जाता है, राइट। हम लोग को ये थॉट प्रोसेस सबसे पहले समझना है। याद करने वाला जो कॉन्सेप्ट है वो तो मजबूरी है, वो तो हर एक जन करेगा, रैंकर होगा तो भी करेगा, रैंकर नहीं होगा तो भी करेगा। सबसे पहले तो हमने ये देखा कि हमें इकोनॉमिक्स को समझाया क्यों जाता है। तो मैंने अभी तक जो थॉट प्रोसेस रखा था ये था कि यार आप हर खर्चे को बुरा मत मानो और हर सेविंग्स को अच्छा मत मानो, क्योंकि जो साइंस है इकोनॉमिक्स का <laughs> वो तो बड़ा अजीब सा साइंस है। अमेरिका सक्सेसफुल क्यों है? क्योंकि वहां पे लोग हाँ टैलेंटेड है, ये नहीं है खर्चा करते हैं, ये स्टेटिस्टिक्स है।
पैसे ज्यादा उड़ाते हैं।
मेरा आवाज आ रहा है? नहीं आ रहा है?
आ रही है सर।
आ रही है ना? यस यस भाई, गुड मॉर्निंग। तो देखो साहब, सो कहने का निष्कर्ष क्या है कि इकोनॉमिक्स को तो पढ़ा इसलिए जाता है ताकि अपन चीजों को <clears throat> रियल मायनों में देख सके। Right? India as a country backward होने का बहुत बड़ा कारण क्या है? जैसे अब मैं आपको बताऊं, चाइना की ग्रोथ स्टोरी, इसमें देखो अपन इस बात से तो दोहराई नहीं कर सकते कि चाइना की ग्रोथ है, और इस बात से भी दोहराई नहीं कर सकते कि अगर अमेरिका ने पूरा दबदबा नहीं रखा तो चाइना अमेरिका से ज्यादा बड़ा सुपर पावर बन जाएगा। आज इतना पावर है। तो यार चाइना ने ऐसा क्या किया यार? Actually China as a country, वहां पे डेमोक्रेसी का टाइम वेस्ट नहीं है। अब मैं आपको एक सिंपल सा लॉजिक बताऊं, मैं किसी किसान संगठन के खिलाफ भी नहीं हूं, मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के सपोर्ट में भी नहीं हूं। मुझे Rahul Gandhi as an individual अच्छा लगता है, पर एज अ पॉलिटिशियन अच्छा शायद नहीं लगता हो। तो ऐसा नहीं कि मेरे को कांग्रेस से आपत्ति है या मैं बीजेपी के सपोर्ट में, अपन अच्छा, अपन प्रोफेशनल होने के बाद अच्छा बुरा पहलू दोनों समझ सकते हैं ना यार। तो सब अब एक सिंपल सा लॉजिक है, चाइना में क्या है, आज अपने दो महीने से वो, वो दिल्ली वाले रास्ते जाम है हर जगह से, राइट। वहां पे किसान बैठे, चलो तुम बैठ जाओ, पर तुम्हारे कारण से आज पता है विश्व में सबसे ज्यादा ऑयल कौन से देश में इंपोर्ट होता है? भारत में। और दुनिया में सबसे ज्यादा महंगा चीज है क्या? ऑयल। हमारे जैसे इंसान की बैलेंस शीट बनती है ना, वैसे देश की भी बैलेंस शीट बनती है। उस बैलेंस शीट में हमारा सबसे बड़ा कर्ज ही ऑयल है। यही कारण है कि मोदी जी बोले यार इलेक्ट्रिक व्हीकलों में डेढ़ लाख रुपए का हम आपको मुआवजा देंगे, डेढ़ लाख रुपए गवर्नमेंट देगी आपके लिए। जो गाड़ी बनाने वाली कंपनी है उसको बोली तू गाड़ी बना, मैं तुझे भी मुआवजा दूंगी। यार तू हमारी गाड़ी के लिए इतना इंटरेस्ट रखती है यार, तू कहां था रे मोदी? उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है। हमारा सबसे बड़ा बम्बू का है ऑयल। हम परेशान है साहब, अगर ऑयल का हम इंपोर्ट कम कर देना तो भारत का लक्ष्य है पांच ट्रिलियन की इकोनॉमी जाने का। हम ऑयल इंपोर्ट कम करते ही दो ट्रिलियन तो बिना कमाए हमारे बच जाएंगे। यानी मेहनत कितनी ट्रिलियन की करनी पड़ेगी? तीन। वो भी आसान नहीं होगा, पर पांच के सामने दो ट्रिलियन तीन ट्रिलियन वैसे आ जाएगा खाली ऑयल के इंपोर्ट को रोकने का। और अभी तो <clears throat> पता है ये जैसे इलेक्ट्रिक गाड़ी है ना, ये कैसे आएगी? ये आएगी जैसे जियो आया ना धमाके से, वैसे साहब ये ओला है। आपको क्या लगता है ये टैक्सी कंपनी है? ओला ने इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाई है लाखों की तादाद में, ओला इलेक्ट्रिक। उसमें हुंडई और किया ने इन्वेस्टमेंट डाला है, ये लोगों ने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट किया है। और अब ये क्या करेगा, मेरी बात नहीं हुई है उसके ओनर के साथ डायरेक्टली, ओहो डायरेक्ट अपडेट आया है, ऐसा होने वाला है। मैं एक जजमेंट बता रहा हूं, वो, वो क्या करेगा तो वही जानता है। अपन तो एक बिजनेसमैन <clears throat> के रूप में सोच सकते हैं कि उसने गाड़ी बना ली, इंडिया में बेरोजगारी है एकदम उच्चम चरण पे, बेरोजगारी कैसे साहब आप सिंपल से एक देखो, अब सब इकोनॉमिक्स है, ये सब इकोनॉमिक्स है। मणिपाल यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल ने बोला हर साल भारत में 87 लाख ग्रेजुएट्स बनते हैं, 87 लाख बच्चे पैदा नहीं हो रहे, 87 ग्रेजुएट बन रहे हैं। अरे हर साल हम एक न्यूजीलैंड, ग्रेजुएटेड न्यूजीलैंड पैदा कर देते हैं। पूरे न्यूजीलैंड का पॉपुलेशन है ये। हर साल मोदी, मोदी का बाप, अमित शाह, उसका पूरा खानदान और जितने लोग ये सब जुड़ जाए ना तो भी एम्प्लॉयमेंट इंडिया में नहीं आ सकता। अरे कहाँ से लाओगे यार आप यार, पागल है। पंद्रह बीस पच्चीस को आप मान लो नौकरी दे दोगे, पंद्रह बीस पच्चीस लाख के लिए नौकरी पैदा हो भी गई, तो अभी बचे ये पचास साठ लाख, तो साठ लाख तो ये बच गए, प्लस अगले साल फिर से 87 लाख आ जाएँगे। <laughs> यार ये इंडिया है यार, जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो तो अलग कहानी है, ये तो ग्रेजुएट पैदा हो रहे हैं। अब ये साला अब ये क्या करे बेचारे, तो ये बस अलग अलग एरिया रोक लेते हैं। आज हम दिल्ली रोक देंगे, किसी का बाप कल बिहार रोक देगा, कल कोई साला इधर सी स्कीम रोक देगा, हम हमको अच्छा नहीं लग रहा है, हम फ्री हैं, हम रोक देंगे, रोड रोक देंगे, <laughs> डेमोक्रेसी। तो साहब ये जो चीज है ना, ये साली इंडिया को डिस्ट्रॉय कर रही है। इसीलिए मोदी ने क्या बोला, स्किल इंडिया। इंडिया अगर कितनी भी कोशिश कर ले, अपरंपार पॉपुलेशन है यार साहब, मतलब हमारे हर सिटी में एक देश है, हर सिटी में देश है साहब। कोई भी आप देश जोड़ लो, मतलब हम डेढ़ सौ करोड़ है यार, डेढ़ सौ करोड़। तो जापान वापान कंट्री हमारे नीचे खेले अभी सब, राइट। तो साहब बहुत मुश्किल है कि किसी भी रूप में इकोनॉमी इनको सपोर्ट कर पाए। इसीलिए अलग-अलग पहलू, अलग-अलग मुद्दे ये देखे जाते हैं। अब उसके वजह से सारी गाड़ियों को घूम के जाना पड़ा। अरे हर रोज, हर रोज आप इकोनॉमी की बात करते हैं, मुझे एक लॉजिक समझ में नहीं आ रहा। एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ किसान आंदोलन हर रोज का खर्चा देखा गया था, वहाँ पे अच्छी लग्जरियाँ लगाई गई थी, अब तो सब उखड़ रही है, पर अच्छी लग्जरियाँ लगाई गई थी। हर रोज का किसान आंदोलन का पर डे कॉस्ट आ रहा है दस करोड़ के लगभग, एवरी डे, दो महीने से चल रही है। ये पैसा कहाँ से आ रहा है? और इनको तो खर्चा लग रहा है, क्योंकि भैया अब मेरे को एक बात मानो, तुम लोग सबको ले गए, तुम्हारा भी तो कोई ना कोई इंटरेस्ट होगा ना, राइट। इसमें कितने किसान पता नहीं, राइट, क्योंकि हम ये तो मान सकते हैं कि 26 जनवरी को जो हुआ उसमें किसान तो नहीं हो सकता, ये फैक्ट ऑफ लाइफ है, राइट। उधर वो कोई कितना भी हो इंडिया में, <clears throat> हम लोग सब कितना भी गाली देते हो, <clears throat> मैं मोदी को गाली दूँ, मैं राहुल गांधी को गाली दूँ, मैं किसी को भी गाली दे सकता हूँ। एज अ कंट्री इंडिया को तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे से कोई भी गाली दे सकता है, चाहे वो किसान, और किसान तो और अटैच होता है, वो तो नहीं थे उसके अंदर, पर उसकी वजह से इकोनॉमी कितनी प्रभावित हो रही है। पर the point is India is democracy. China में ऐसा नहीं होता। आप देख लो ना, जैक मा गायब हुआ दो महीने तक, ढाई महीने तक। जैक मा कौन है? जैक मा अलीबाबा कंपनी का मालिक है। जैक मा विश्व के टॉप रिचेस्ट में आता था। उसकी कंपनी का भी आईपीओ आने वाला था जो चाइना गवर्नमेंट ने रोक दिया। उसने सिर्फ एक ही गलती की, उसने बोला चाइना गवर्नमेंट जो कर रही है वो सही नहीं है। ढाई महीने तक जैक मा गायब है। अभी रिसेंट में उसने एक पब्लिक अपीयरेंस दिया ढाई महीने बाद, ये बताने के लिए कि वो जिंदा है, पर वो गायब था। Jack Ma is Mukesh Ambani of China. Mukesh Ambani India से गायब हो जाए और पता नहीं चले, ऐसा हो सकता है। और वहां की इकोनॉमी ऐसी है यार। तो उन्होंने पंद्रह सालों के अंदर जो जो करना था वो कर दिया, क्योंकि वो इंसान की नहीं सुनते इतनी। वहां पे लोग चला भी रहे। उन हम लोगों को एक डैम बनाना था, जैसे अब मैं आपको एग्जांपल, सब इकोनॉमिक्स से कनेक्ट करता है ये सरदार सरोवर डैम। अब सरदार सरोवर डैम बनाना है हमको, सरदार सरोवर डैम बनाना है हमको। आपको पता है सरदार सरोवर डैम उसका नींव गुजरात में रखा गया था। कब रखा गया था? 1945। किसने लिखा रखा था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। और ये डैम सरदार सरोवर डैम जो सबसे विश्व व्यापक डैम था, चार चार स्टेट्स को इसका पानी मिलने वाला था, जिसमें हम राजस्थान भी हैं। ये डैम बना कब है मालूम है आपको? सोलह में। सर इतना बड़ा डैम बना दिया? अरे बावड़ी झालर, कोई इतना बड़ा डैम थोड़ी है, डैम तो दो साल का ही था। सर सर क्या था? अरे भाई उसमें मान लो डैम जहां से पानी गुजरेगा वहां से एक छोटा सा गांव आ रहा था बीच में, उस गांव वाले जो पचास सौ दो सौ लोग थे उनको बोल दिया यार तुमको पक्के सीमेंट के घर देते हैं, नहीं यहाँ हमारी बाबूजी की यादें है, यहाँ हमारा वो है, यहाँ हमारा बम्बू है। उस चक्कर में उन्होंने डैम ही नहीं बनने दिया, डैम नहीं बना साहब, जिससे करोड़ों लोगों के घरों में पानी पहुंचेगा। सब पानी की किल्लत क्या होती है, ये शायद इंडिया में पानी है इसलिए आप लोग महसूस नहीं करते, हम लोग को अवेलेबल हो जाता है, और कई देशों में पानी की बहुत किल्लत है, साफ पानी की, पीने वाले पानी की। तो ये ये बहुत बड़ी दिक्कत थी, ये हुआ ही नहीं। 2016 में कैसे हुआ? देखो साहब एक चीज तो है, ये बात की तो उसकी तारीफ करनी पड़ेगी। साला जो काम करना है ना वो कर देता है, और ऐसे आदमी चाहिए। सच बताता हूँ, मतलब मनमोहन सिंह जी बहुत इंटेलिजेंट होंगे, पर आदमी वैसा इंडिया में तो काम नहीं करे यार। जिसको देखो बम्बू डाल के बैठ जाएगा वो तो। कल उठ के ये उठ के बोलेगा मैं इधर, मेरे को मेरे को गुड मॉर्निंग नहीं बोला, आओ मेरे दोस्तों ये एरिया घेर लो, तुम्हारे बाप का एरिया, जिसको देखो एरिया घेर लो, और उठा दोगे तो भैया इंडिया में अभिव्यक्ति का अधिकार नहीं है। इकोनॉमी प्रभावित होती है इससे, इकोनॉमी, वो इकोनॉमी हम यहाँ पे समझने का कोशिश कर रहे हैं। अब ये धंधे में डिमांड सप्लाई से मैच करता है, धंधे के अंदर डिमांड सप्लाई से। तो देखो क्या क्या बोलता है ये। अब हमने देखो कल इसके बारे में एक बेसिक आइडिया देखा था कि what is economics, main problem क्या है, main economic problem is to transform society resources into consumable commodities by using productive technology. आज हम लोग को क्या करना है, आज हमारी इकोनॉमी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम पता है क्या है? ह्यूमन रिसोर्सेज को सही दिशा में डालना। आज कई जो टैलेंटेड लोग हैं इंडिया से बाहर निकले। अच्छा मैं आपको एक और स्टैटिस्टिक्स दूं इकोनॉमी का। भारत में कितने लोगों को आजादी के बाद नोबेल प्राइज मिला है? दो लोगों को छोड़ दो आप, मदर टेरेसा और एक सत्यार्थी जी। सत्यार्थी जी, मदर टेरेसा को मिला था वो गरीबों के प्रति प्रेम व्यथित करने के लिए, सत्यार्थी जी को मिला बच्चों को प्रोटेक्शन देने के लिए, सत्यार्थी जी को नोबेल प्राइज मिला। इसके अलावा किसको नोबेल प्राइज मिला है आजादी के बाद? एक भी नोबेल प्राइज ही नहीं है। नोबेल प्राइज, ये नोबेल प्राइज होता है ये तो पता है कि नहीं? ये भी नहीं पता आप लोगों को। गजनी नोबेल प्राइज पता है साहब? विश्व का सबसे बड़ा सम्मान माना जाता है नोबेल प्राइज। मुझे भी नहीं पता था एज अ स्टूडेंट कई सालों तक, पर ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा सम्मान नोबेल प्राइज होता है, जिसको नोबेल प्राइज, और नोबेल प्राइज ये तो इनको विथ लव मिला है, मतलब नोबेल प्राइज दिया जाता है किसी एक फील्ड में जब आप ऐसा रिसर्च करते हो जिससे इंसानियत को फायदा हुआ। जैसे कई लोगों ने 25 साल तक उन्होंने एक, ए, ए, एक बीमारी के ऊपर काम किया और फिर जाके उनको उस काम के वजह से आज ये बीमारी का इलाज हो सकता है। तो 25 साल के
सर और भी लोगों को मिला है नोबेल प्राइज तो।
किसको मिला है?
और भी लोगों को मिला है नोबेल प्राइज तो।
हाँ हाँ, नाम बताओ, नाम बताओ।
एक अभिजीत बनर्जी का नाम आया था अभी 2019 में इकोनॉमिक्स की फील्ड में मिला उसको।
वो एक बार जरा ध्यान से पता करके गूगल में चेक करके बता कि अभिजीत बनर्जी इंडिया का है या अमेरिका का, जरा चेक कर, चेक चेक कर।
अभिजीत बनर्जी इंडियन है, कलकत्ता का है, पर इंडियन रेसिडेंट नहीं है। इंडियंस को तो मिला है, ऑस्ट्रेलियन इंडियन को मिला है। एक इंडियन जो ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो गया, वहाँ पे जाके उसने रिसर्च किया, उसको मिला। अभिजीत बनर्जी मिला, बिल्कुल मिला, इकोनॉमिक्स की फ़ील्ड में हंड्रेड परसेंट मिला।
अमेरिका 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 का है।
हाँ अरे भाई मेरे को मालूम ना स्टेटिस्टिक्स, इंडियंस को नहीं मिल रहा है। हर इंडियन को क्या लगता है कि भैया वो अगर इंडिया में रहेगा तो उसका ग्रोथ नहीं होगा, ये सोच बन गई थी, इसलिए अच्छे इंडियंस बाहर चले जाते थे। इंडियंस को तो मिला है। अरे वेस्ट इंडीज का एक इंडियन, वेस्ट इंडीज में है एक इंडियन गया, वहाँ पे उसने रिसर्च किया, उसको नोबेल प्राइज मिला। ऑस्ट्रेलिया में नोबेल प्राइज मिला, यूके में नोबेल प्राइज मिला, यूएस में नोबेल प्राइज मिला। इंडिया में रहकर एक भी इंडियन को अभी तक आजादी के बाद से बहत्तर साल हो गए, नोबेल प्राइज नहीं मिला है। एक साउथ के हमारे एक राव साहब हैं फिजिक्स में, उनका नॉमिनेशन भी गया हुआ है, पर आज तक उनको भी नोबेल प्राइज मिला नहीं। मतलब अभी तक किसी एक फ़ील्ड को लेकर इंडिया में नोबेल प्राइज नहीं आया। What does economy wants? Develop skill India. आप लोगों को सक्षम बनाओ, वो इंडिया नहीं तो बाहर, क्योंकि बाहर लोगों के पास सर्विसेज की कमी है, उस किल्लत को, वैसे मैं आपको बता दूँ, आज इंडिया में हम <clears throat> मैक्सिमम लोग इंडिया के अंदर यूके, यूएस और ब्राजील, मैक्सिको, इन देशों की अकाउंटिंग हम इंडिया में ही करते हैं। सबकी अकाउंटिंग इंडिया में ही होती है, उनकी ऑडिटिंग भी हम इंडिया से ही करते हैं, इंडिया के लोगों से ही करवाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास स्किल्ड रिसोर्सेस है। और यही कारण है कि कई अकाउंटेंट, कई कॉस्ट अकाउंटेंट, कई चार्टर्ड अकाउंटेंट इतने सारे बनने के बाद भी बेरोजगार नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने क्या कर रखा है, अलग अलग देशों की अकाउंटिंग। अब वो कैसे होता है, टाइप से होता है। जैसे मान लो हमारा एक इंडियन वहाँ पे चला गया, मैक्सिको में रहने चला गया, उसने वहाँ पे अपनी फर्म डाल दी, अब उसके पास काम आता है, वहाँ पे अगर वो एक आदमी को रखेगा, उससे ज्यादा समझदार और सस्ता इंडिया में पाँच आदमी आ जाएँगे। वहाँ पे लोग कम होते हैं, तो वही है ना, सप्लाई कम है, तो बावड़ी झालो उन्होंने भाव भाव बढ़ा रखे। यहाँ हमारे पास अपरंपार सप्लाई है। जो अकाउंट, अच्छा मैं देखो दूसरा बताता हूँ, मेरा स्टाफ है वो है बीएससी, बीएससी है। अब मेरा पब्लिकेशन चलता था, बुक्स पब्लिश पर, पब्लिश करता हूँ, पर अभी रिसेंट में मेरी बुक पब्लिश नहीं हो रही थी, दो सालों से अभी रिसेंट में पब्लिश नहीं हो रही, तो और टाइपिंग करता था मैंने, मैंने उसको सैलरी भी अच्छी दे के रखी थी, परमानेंट एम्प्लॉय है मेरा, ग्यारह साल हो गए थे। मैंने उसको बोला यार देख तेरा वाला काम थोड़ा कम हो गया है, तू अकाउंटिंग करता है क्या? सर मैं तो बीएससी हूँ। तू वो छोड़, तेरे को मैं एक टैली के क्लासेस पे भेजता हूँ, तू टैली के क्लासेस में जा और टैली सीख जा, और जो थोड़ा बहुत तेरे को नहीं आएगा तो मैं तो टाइगर जिंदा है, मैं बता दूँगा, मैं तेरे को बता दूँगा, तब तू समझ लेना। वो गया, डेढ़ महीने तक क्लासेस अटेंड किया, डेबिट क्रेडिट क्या होता है वो सीखा, आज मेरी फुल फ्लेजेड अकाउंटिंग वो करता है। स्किल इंडिया, हम सिखा सकते हैं लोगों को। और यही चीज मैं दूसरे से कर रहा था, मेरे को उसको भी पैसे तो देने ही पड़ रहे थे, अब मैं इससे करवा लेता हूँ। तो ऐसे ही इंडिया में स्किल इंडिया वाले और काम कराने वाले बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो इंडिया में आसानी से अवेलेबल है। ये सारे चीज मतलब अपन क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने सोसाइटी के जो रिसोर्सेज है, कंज्यूमेबल कमोडिटीज है, प्रॉपर टेक्नोलॉजी और चीजों का उपयोग करके हमने अब उसे इकोनॉमी में जोड़ दिया है। तो वरना आज अगर मेरे को उसको निकाल देता तो वो बेरोजगार होता, या फिर इतनी पगार तो नहीं ले पा रहा होता। आज मैंने क्या किया, थोड़ा सा उसमें चीजें ऐड कर दी <clears throat> और वो एक प्रॉपर रिसोर्सेज के रूप में, एवरीवन is a resource, आप एक रिसोर्स है, मैं एक रिसोर्स हूँ, हम लोग सब रिसोर्स है, टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रहे हैं, कुछ वहाँ बैठे हैं वो भी देख पा रहे हैं कैसे, using technology. This everything that we are doing is economics, right? ये सारा चीज इकोनॉमिक्स है। ये क्यों है? It is a problem because human wants are unlimited and society resources are limited. इसलिए हमें कुछ ना कुछ नया देखना पड़ेगा। So the central task of economics is to decide how much of which commodity are to be produced for the optimum satisfaction of human wants. कितना बनाए, क्या चीज बनाए, क्या जरूरत है, डिमांड्स क्या है कस्टमर की, उसको फुलफिल करना, this is the most important requirement. तो ये इकोनॉमिक्स का बेसिक फंडामेंटल आता है। अब सब्जेक्ट मैटर ऑफ इकोनॉमिक्स क्या है, ये तो सिंपल सा बोलता है, देखो तीन चीजों के इर्द गिर्द घूमता है। लोगों की वांट्स है, <clears throat> लोगों की मेहनत है और लोगों का सेटिस्फेक्शन है। आपकी वांट क्या है? सीएमए बनना। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? एफर्ट्स डालना पड़ेगा। और अगर आपने सही एफर्ट डाल दिए तो आपको क्या मिलेगी? सेटिस्फेक्शन। This is economics. अब उस वांट को पूरा करने में, उस एफर्ट को हासिल करने में हम मात्र एक इंटरमीडियरीज हैं। We are just intermediaries. Your want sometimes क्या होता है, जब आपकी वांट ज्यादा होती है तो you need a helping hand to assist you in achieving the wants. जो आपके एफर्ट है उसको प्रॉपर तरीके से चैनलाइज करना, सिंपल है और वो हर जगह होती है। जैसे अब मेरे को क्या लगता था as a as a youngster I used to go to gym. तो मैं क्या था, मेरा जिम का टाइमिंग सीए भी कर रहा था उस समय पे और कॉलेज भी जाना पड़ता था और क्लासेस भी थी, तो साला जिम मैं जिम जाता था उस समय पे ना, ऐसे लेट नाइट जिम नहीं होते थे। पर क्या मैंने वो सेटिंग करके रखा था, वो स्टाफ वाफ होता है ना उसका, बोले यार रात को आऊँगा तेरे लिए थोड़ा बेनिफिट राइट, तू मेरे लिए शटर खोल दिया कर जिम का। मैं रात को अकेला ही करता था जिम। अरे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ट्रेनर क्या सिखाएगा, डंबल तो मेरे को ही मारने का है ना, डंबल मैं मारूँगा, मैं डंबल। एक दिन कोइंसिडेंटली शाम को छुट्टी थी, मैं शाम को भी चला गया, ट्रेनर उस दिन था, ट्रेनर के कोई अलग से पैसे नहीं लगते अगर आपकी जिम की मेंबरशिप है तो। तो ट्रेनर का मैं, मैं मार रहा हूँ ये forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, gym का ट्रेनर आया, राइट, ऐसे नहीं करना है, बड़ा आया। मैं दो महीने मेरे को हो चुके हैं, पर ठीक ठाक अपन ने बना ली थी बॉडी ऐसे। <clears throat> तो मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या अपने आप में एक ट्रेनर बन गया था, दो महीने से कर रहा हूं मैं, हल्के में मत ले मेरे को, पर ठीक है ट्रेनर की रिस्पेक्ट करने की, ठीक है, देख ऐसे कर, राइट, और ये इतना भारी नहीं, दस किलो नहीं, वो पांच किलो का ले। सर मैं बीस किलो का भी उठाता हूं, पांच किलो का ले, ठीक है, राइट। अब देख मैं टेन तक काउंटिंग करता हूं, ठीक है, और अब तेरे को है ना ऐसे जूम पे दिख नहीं रहेगा, पर है ना उसने, उसने मैं बोला टेन तक काउंटिंग करूंगा, तब तक ऊपर लाना, उससे पहले ऊपर नहीं लाना। One two three four five six seven eight nine ten, ये क्या करा रहे पागल, इसको रोको यार कोई यार। अब देख टेन तक काउंटिंग करूंगा, धीरे धीरे नीचे लाना, one two three four five six seven eight ten तक। पांच किया, छठे में मेरी यहाँ नसें जाम हो गई यार, मेरा हाथ ही ऊपर नहीं हो रहा। अरे क्या करा दिया मैं पागल, मैं बीस किलो उठा रहा हूं और बीस किलो के मैं पचास के सेट लगा दे रहा था। पर मैं क्या कर रहा था, मैं क्या कर रहा था, एक शोल्डर और स्टमक दोनों का सपोर्ट ले लेता था। तो क्या होता था कि ये जो बाइसेप्स है उस पे जोर कम आता था, तो मैंने ऐसा सपोर्ट ले लिया, ये वन टू, अब मेरे को क्या है, पेट का भी सपोर्ट मिल रहा, शोल्डर का भी सपोर्ट मिल रहा, बाइसेप्स पे कम जोर आ रहा था तो नसों पे कम जोर आ रहा था, और मैं पचास मार लेता था। उसने मेरे को एकदम अलग कर दिया, अब शोल्डर का सपोर्ट गया, स्टमक का सपोर्ट गया, सारा सारा प्रेशर किस पे आ रहा है, नस पे, बाइसेप्स पे, और मेरी नसें जाम हो गई यार। उस दिन मालूम चला कि भैया खाली डंबल उठाने से काम नहीं होता है, मतलब उससे भी हो जाता है वैसे मैं बताऊं, पर मेहनत बहुत ज्यादा लगती मेरी। फिर मेरे को ऐसा करना पड़ता कि शायद मेरे को सौ मारने पड़ते। गलत दिशा में भी काम करोगे और अगर रोड सही हो ना तो भी काम हो जाता है, इनएफिशिएंट तरीके से भी काम हो जाता है, पर अगर ढंग से करो तो कम मेहनत में काम होता है। तो वो एफर्ट जो है ना, वो कैसे लगाने वो देखना है। और अल्टीमेटली अपन को हासिल क्या करना है? This is all about economics. Finding wants, making effort, getting satisfaction. Swiggy क्या है, ओला क्या है? ओला साहब, ओला ने सब कुछ डोला। कितना जबरदस्त यार, मतलब साहब आपके जेब से पैसे लगे नहीं कभी। ये टैक्सी वाले होते थे ना, क्रोकोडाइल जैसा मुँह खोलते थे। टैक्सी में बैठने से डर लगता था, कितना लेगा भैया, पाँच सौ रुपया। और मालूम चला चार किलोमीटर पाँच किलोमीटर नहीं है। नई सिटी में जाके, अपने सिटी में तो अपन राजा होते हैं, राइट, कैसे भी जानते हैं, पर नई सिटी में जाओ और टैक्सी वाला क्या होगा, कभी जानबूझ के लंबे रास्ते से ले जाएगा, एयरपोर्ट से निकलो, स्टेशन से निकलो, लूटते थे साले चोर। इसने क्या देखा, वांट देखी, लोगों की वांट क्या है यार, तू पहले बता यार। जैसे मैं, मैं एक टैक्सी में गया, उसने बोला साहब इधर ट्रैफिक हो गया, रोड चेंज करना पड़ेगा, ज्यादा लगेगा, पांच सौ रुपया ऊपर लूँगा। यार किस बात का, तो साहब आपको लगे तो उतर जाओ। अब मैं कहां उतरू यार, और कहां पकड़ूँगा किसको, कौन सी टैक्सी? आज इतना कौन सोचता है यार। वो बोलेगा साहब मैं तो पा-, दस रुपए ऊपर लूँगा, तू उतार यहीं, यहीं उतार, दो मिनट ठीक है उतार यहाँ पे, नहीं दे रहा तेरे को पैसे, उतर गए। अरे ऐसे हम लोग कहीं नहीं उतर सकते थे रे बाबा, ऐसे किधर रोड पे अकेला छोड़ दिया तो कोई और उतार के ले जाएगा साहब। मतलब उसने क्या जबरदस्त वांट को पकड़ा यार, हमारी जरूरत थी ये सब। एफर्ट डाला, ओला, ओयो, ओयो क्या है, यही तो है साहब। मतलब महँगे होटल हम अफोर्ड नहीं कर सकते, और डिसेंट होटल डिसेंट नहीं होते थे। वहाँ बाथरूम में जाओ सस्ता। अब यार देखो मुझे एक बात बताओ, अब कभी आप अकेले हो, एज अ स्टूडेंट हो, तुमको कोई बोले आठ हजार रूम के, अरे भैया मेरे को तो भैया चद्दर दे दो, मैं तो इधर सोफे पे सो जाता हूँ यार, आठ हजार कोई रूम के लेता है, अरे सोना ही तो है। पर ऐसे कहाँ सो जाऊँ, प्लेटफॉर्म पे सो जाऊँ क्या? अब पैसे तो देने पड़ेंगे। अब सस्ते होटल में जाओ तो वहाँ पे साला डर लगे, कैमरा तो नहीं रख दिया कहीं किधर कुधर भैया ऐसा, और फिर वो, वो फ्लश ऑन करो तो ढक, वो हाथ में आ जाए, राइट। धोने के लिए पानी नहीं होता था। ओयो ने देखा यार सस्ते होटलों में थोड़ा सा ढंग से कर दूँ मैं, और वहाँ जाओ तो मरे हुए चूहे की बदबू आए साला। ओयो ने कुछ नहीं किया, वही रूम वही चीजें, पर उसने क्या बोला, मैं मेरे ढंग से बेचूँगा, चद्दर अच्छा लगा देखो तेरे बाप का कुछ जाएगा। पर उसको भी अब वो क्या सोचता है, सब ग्राहक तो आते नहीं, चिल्लर बिल्लर ग्राहक दे पाँच सौ में भी साले चार सौ देके जाते हैं, मरने दे साले को ऐसे ही। ओयो ने बोला साहब मैं करता हूँ, तू तीन रूम मेरे को दे। वांट पता की, एफर्ट डाला, विश्व की सबसे बड़ी होटल इंडस्ट्री बन गई, होटल कंपनी बन चुकी हो विश्व की सबसे बड़ी। सर विश्व की कैसे बनी? इंडिया में और चाइना में एक्सपांशन किया है। इंडिया चाइना 300 करोड़। <laughs> विश्व की सबसे बड़ी। सिंपल है साहब, तब सारी कंपनियाँ इंडिया क्यों आना चाह रही है? अपरंपार पॉपुलेशन है, हमारे हर सिटी में एक देश है। कितने देशों की कितनी गवर्नमेंटों से परमिशन लोगे? हमारे पास एक गवर्नमेंट की परमिशन लो, ये लो डेढ़ सौ देश। यही है और क्या है, सिंपल है साहब। मतलब पाव पाव भर जितने पॉपुलेशन होते हैं यार, मतलब अपने जयपुर में ही होंगे छह सात देश तो। अब डेढ़ सौ करोड़, दो सौ तीन देश है विश्व में, इंडिया और चाइना तीन सौ करोड़ है, यानी बाकी के पांच सौ करोड़ में दो सौ चार देश है। इसमें अमेरिका और वो बाकी लोग भी तो है, ब्राजील वाजील, उनको हटा दो ना तो मालूम चलेगा साहब कितने देश यार, मतलब कितना, कोई पॉपुलेशन ही नहीं है। तो देखो साहब, आपको समझना होगा अब यहाँ पे इकोनॉमिक्स में चार चीजें और, production, distribution, exchange and consumption. अब ये चार मुद्दों के ऊपर चर्चा होगी। तो अब अपन एक एक करके चर्चा करेंगे प्रोडक्शन की, एक्सचेंज की, डिस्ट्रीब्यूशन की और कंजम्पशन की। पर इसको फिर कल ले लेंगे और कल कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है ना। तो कल से चालू करेंगे प्रोडक्शन का हिस्सा। Thank you guys, thank you, thank you Divyanshu, thank you Yash.
Thank you sir.